नबस्ते ब्रेक के बाद हम लोटा है और आपके साथ मैं जुड़ा हूँ जपरकाश शर्मा और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे शुब समाचार की सुभा सुभा है गुवि शुब समाचार की उत्तरकाशी की बात करेंगे जियाँ टेनल में रेस्ट्यू का 11 वादिन है और टेनल के उपर वर्टिकल ड्रिलिंग की तैयारी है ड्रिल करने के लिए प्लेटफोर्म तक पहुचाई जा रही है मशीन है टेनल के अंदल से मल्बे में भी हो रही है ड्रिलिंग NHIDCL मल्बे में डाल रही है पाइप शेंच के पाइप से भेजा जा रहा है भूजर मस्दूरू को लगतार ऑक्सीजन भी बेजी जा रही है तो लगतार पलपल के अपडेट 11 वादिन है आज 11 दिन में आज क्या होने जा रहा है वो सबसे पहले हम आपको बताने टर्नल के उपर वर्टिकल ड्रिलिंग के तयारी हो रही है ड्रिल करने के लिए प्लेट्फोर्म तयार कर देगा है प्लेट्फोर्म तक पहुचाई जा रही है मशीन है टर्नल के अंदर मल्बे भी हो रहे है मैं भी ड्रिलिंग हो रही है NHI DCL मलवे में डाल रहे हैं पाइप 6 इंच की पाइप से बेज़ा जारा भोजन मजदूरों पर अगतार ओक्सिजन भी दी जा रही है कल तस्मीरे भी सामने आज चुकी थी आपके आपने देखा था कि मजदूर सभी सुरक्षे थे ड्रिल करने के लिए प्लेटफोर्म तक पहुचाई जा रही है मशीने सिल्क यारा टरनल में अभी ऑलिच वैल क्योंकि जो तस्मीरे सामने आई है मजदूरों की रहत की सासले पर शासन सरकार और उनके परिवार जनोंने और जो रेस्क्यू टीम जुटी हुई है उसने भी ड्रिल करने के लिए तमाम मशीने आप देख सकते है मनना जा रहा है कि अगले 24 से 48 घंटे में शुब समाचार मिल सकता है दसमे दिन टर्ल में फसे मजदूरों की तस्वीर सबसे पहले आपने जीम इविए पर देखी भी होंगी वीडियो में सभी मजदूर सो रक्षे दिखाए दिए फलाल ओर इजन्टल ड्रेलिंग का काम चारी है 900 mm के पाइप के अंदर 800 mm की पाइप डालने का काम किया जा रहा है और माना जा रहा है कि अगले 24 से 48 घंटे बढ़ती खुशखबरी सामने आ सकते हैं प्यमोधी ने भी पूरे हालात पर नज़र बना हुए प्यमोधी लगातार दूसे दें सीमधामी को फोन कर ओपरिशन की जानखरी लिए तो खल भी आपको बता लें कि प्यमोधी ने जानकरी लिया सीमधामी से बात की कि इका कुछ अप्डेट है यह पूरे जानकरी लिया कुछ मदद की भी अगर बात आती है तो केंज सरकार हर समब मदद करें क्योंकि केंज सरकार की टीमें पहुत सारी टीमें लगे हुए हैं केंज सरकार के अधिकारी लगे हुए हैं लगातार मंत्री दोरे पर हैं लगातार पुशकर सिंधामी भी दोरा कर चुके हैं तो बड़ी खबर उत्तर काशी से 11 दिन पूरे हो चुके रवी बार को ये खादसा हुआ था जब टनल धस गई थी जिसमें मजदूर मलवे में फस गई थे जो 41 मजदूर काम कर रहे थे ये दिवाली से एक दिन पहले की बात है तब ये खादसा हुआ बड़ी खबर बड़ी जानकारी दर्शेकोता हम पहुचा रहे है चलिए हमारे साथ हमारे सभी रामानुज और ज्यादा अपडेट की साथ जुड़ गया है पानुज ग्राउंड जीरो पर क्या कुछ अपडेट चल रहे है क्योंकि 11 दिन गुजर चुके हैं और उम्मीद है कि शुब समाचार जल्द मिलेगा जैपरकास रेस्क्यू आपरेसन का आज 11 दिन है और आज को बड़ा दिन भी कह सकते हैं और अपडेट भी आपको बताते हैं बड़ा दिन क्यों कह सकते हैं इसके लिए भी आपको बताते हैं सबसे पहले आप यहां के ground zero की तस्वीर देखिए टनल की और इसके बाद आपको जवाब देते हैं देखिए जो कल से auger machine चल रही है 800 mm की ये बताया जा रहा है कि तकरीबन 35 मीटर तक वो मलबे में ड्रिल कर चुकी है और जो अधिकारियों ने जानकारी दी थी 22 मीटर से लेक सकता है अब सबकी पराथना यही कि अगर 35 मीटर पूरी पाइप जा चुकी है तो केवल अब यह समझे कि 7 मीटर अगर किसी तरह की कोई रुकावट नहीं आती तो इस 7 मीटर के बाद कभी भी किसी भी छण एक ब्रेक्थोरो मिल सकता है अच्छी खबर मिल सकती है और उसके लिए आज का पूरा दिन इंतिजार करना पड़ सकता है यह भी है इसलिए कि जो पाइप के पूरी ड्रिलिंग का काम चल रहा है वो दो से धाई घंटे एक पाइप से दूसरे पाइप को जोडने में लगता है तो उसमें ज़्यादा समय लगता नहीं तो 5 मीटर की जो परोध ना आए यही आज का सबसे बड़ा जो पॉइंट है वो 7 मीटर के आसपास का है 7-8 मीटर का जैसे वो क्रास होगा इसके बाद पूरी तरह से उमीद की जा सकती है कि अब उन मजदूरों तक पहुँचा जा सकता देखिए कितनी तेजी के साथ में इस तरह आवाज आ रही है दर्सकों की यह बता रहे है कि जब सुबह होती आप देखेंगे मंदिर में सुरुआ के समय जो बॉकनाक मंदिर है उनका देवता का उसके पूजा होती है तभी या जितने भी यहां से सर्मिक जाते हैं वो पहले नमन करते हैं इसके बाद में सारा रेस्क्यू का आगर मसीन चल रही है और सब की नजरे अब इसी टनल के ठीक सामने लगी हुई है कि कब वो खबर आए कि अब ये पूरा ड्रिलिंग का काम पूरा हो चुका है और ड्रिलिंग जो हो रही है इसको हॉरिजेंटल बोलते है चूंकि जिस तरह से प्लान तयार किया गया है इसमें वर्टिकल ड्रिलिंग है होरिजेंटल ड्रिलिंग है पर्पेंडी कुलर ड्रिलिंग है इस तरह से और एक तस्वीर सुबा के समय दर्सुक को यह भी दिखा दे कि जो इसमें मसीने लगी हुई है खास तोर की जो मसीने है जैसे आउगर मसीन चल रही है बूमर मसीन चल रही और इसमें एक्सिवेटर चल रही है, हाइडरा मसीन चल रही है, टीमबी मसीन चल रही है, ये तमाम ऐसी मशीने हैं जो इसमें कंटीन्यू काम कर रही है, तो उनका पूरी तरह से आपरेशन चल रहा है, आज का दिन आया आज देर शाम तक, अगर इसी तरह से रेस्क्यू और आपको बताएं का औरोध क्या हो सकता इसमें बड़े कोई अगर चटान नहीं आती किसी तरह का कोई स्टोन नहीं आता कहीं कोई मसीन नहीं आती या किसी तरह का कोई आइसमें आरन की सील्ड नहीं आती अगर ऐसा कुछ नहीं होता साथ से आठ मीटर तक तो ये माना जाए की आपरेशन लगबग अंजाम की दिसा में बढ़ चुका है और जो इस ड्रिलिंग का काम कर रही है इसमें जो एजनसी काम कर रही है आपने देखा कि लगातार इसी तरह से NHI DCL काम कर रही है ONGC काम कर रही है BR के Alex Agency काम कर रही है और अगर देखे उपर की साइड में जो काम कर रही है उसमें RBNL है SGBNL है यह तमाम ऐसी एजनसिया है जो continue काम कर रही है जो की इनके एक्सपर्स है एक दो सवाल और आपसे मैं समझा चाहूँगा भी जो आपने सामने बताया कि सामने ड्रिलिंग का तो काम चल रहा है लेकिन उपर भी एक जगा बनाए गई थी कि उपर से भी ड्रिलिंग होगी उसकी क्या पडेट है और दूसरा जैसे कल मजदूरों की जो वीडियो फोटेज जारी की गई थी जो बताया गया था कि मजदूर सुरक्षित है आज भी मजदूरों के लिए कोई मजदूरों से बातचीत की जाएगी और उसकी कोई वीडियो फोटेज भी जारी होगी देखें आपके पहले वाले सवाल का जवाब देते हैं पस्वीर आप देखिएगा सवाल का जवाब देते रहेंगे उपर अगर आप देखेंगे तीसी के ठीक उपर तीन सो मीटर दूरी पर एक प्लेटफॉर्म है बहुत उचाई काफी हाइट है और यहां जो बियारों ने रोड बनाई उसके जरिए कई मशीने जा चुकी है जिसमें आरवीएनल की है चुकी दो एजन्सी काम करने हैं आरवीनल, सजी वीनल तो जो आरवीनल की है वो चोटी पाइप की ड्रिलिंग होगी उसके लिए प्लेटफॉर्म मनाया गया है मसीन जा चुकी है उसमें अपडेट यही है कि उस मसीन का इंस्टॉलेशन होता है उस मसीन को लगाने में सेट करके फिर डिलिंग का काम करने में भी कम से कम से पान से साथ घंटे का वक्त मिन्मम टाइम लगता है तो उसका अपडेट यही कि आज अगर पूरा सब कुछ ठीक रहा जो डिलिंग का काम सुरू हो सकता है एक अपडेट है दूसरा जो आपने कहा कि मजदूरों के जो उनकी लोकेशन है उनकी से बातचीत का है खाने का है उसके लिए बताए कि कल दो बार इंडो इसकोपी कैमरे का इस्तेमाल किया गया था अगया आज फिर करके उनके अलकुल उनके स्वास के बारे में जानकारी ली जाएगिया हमारे साध्यगी बता रहा है सारी अपडेट हमारे साध्यों बताई बहुत-बहुत शुक्रिया रामनुष तमाम अपडेट हम तक पहुछ रहने के लिए तो